पाताल पानी जल प्रपात इंदौर जिले की महु तहसील में स्थित है और यह स्थान इंदौर के प्रमुख परियतक स्थल होने के साथ साथ शेत्र के स्थानिय लोगों के लिए एक लोगपरिय पिकनिक स्थल भी है यह घने जंगल, राजसी पहाडियों, साफ आसमान और हरे इरभार भरी जिंदगी से दूर कुछ समय प्राकृतिक सुंदर्ता और शांत वातावर्ण के मध्य व्यतीत करने के लिए शांदार और मनोहनिय द्रिश्यों की पेशकश करता है और इसी कारण साल भर इस स्थान पर परियटकों और पिकनिक मानाने वाले लोगों का आना ज जाना लगा ही रहता है दोस्तों आप लोगों की जानकारी के लिए बता दे पातालपानी का सबसे प्रमुख आकर्षण पातालपानी जलप्रपात है जो 300 फिट की उचाई से नीचे गिरता है जबकि मानसून के मौसम में जलप्रपात को विशाल रूप में देखा जा सकता इसके अलावा सफेद रंग की गर्जनावाली उत्पन धाराए अध्भुद और मनमोहनिय नजारे प्रस्तुत करती हैं, जिन्हें एक बार देख लेक तो नजरे हटाने का दिल नहीं करता है अगर आप भी अपने परिवार या दोस्तों के साथ पिकनिक मनाने या घूमने के लिए इंदौर के आसपास किसी अच्छी जगह की तलाश में हैं, तो पाताल पानी जलप्रपात आपके लिए सबसे अच्छा विकल्थ हो सकता है इंदौर के लोग प्रिय पिकनिक स्पॉट के रूप में जाना जाने वाला पाताल पानी वाटरफॉल भारत के सबसे खतरनाक वाटरफाल्स में से एक है पाताल पानी वाटरफॉल की सबसे आश्चर्यच्छित करने वाली बता यह है कि इसके कुंड की गहराई को अभी तक नापा नहीं जा सका है जबकि लोगों की माने तो इस कुंड का पानी पाताल तक सफर पूरा करता है इसलिए इसका नाम पाताल पानी रख्था गया है आईए अब बात कर लेते हैं पाताल पानी वाटरफॉल की एंट्री फीस के बारे में आपकी जानकारी के लिए बता दे पाताल पानी जलप्रपात में परियटकों के घूमने के लिए कोई एंट्री फीस नहीं है यहां परियटक बिना किसी शुल्क का भुगतान किये आराम से घूम और एंजॉय कर सकते हैं वैसे तो पाताल पानी वाटर फॉल 24 घंटे खुला रहता है लेकिन यहां घूमने के लिए सुबह 9 बजे से लेकर शाम के 6 बजे तक का समय परियटकों के घूमने के लिए मान्य समय होता है साथ ही आपकी जानकरी के लिए हम आपको अवगत करादे की पाताल पानी वाटर फॉल की पूल्ण और रोमाचक यात्रा के लिए 2-3 घंटे का समय निकाल कर यात्रा करने का प्लान बनाए आएए अब जान लिते पाताल पानी वाटर फॉल के आसपास घूमने लायक परियटक स्थल कौन कौन से है इंदौर मध्यप्रदेश का सबसे बड़ा शहर है जो परियटकों के लिए एतिहासिक, सांस्कृतिक और प्राकृतिक गृष्टिकोन में महत्वपून स्थान रखता है यदि आप अपने परिवार या दोस्तों के साथ इंदौर के निकट स्थित पाताल पानी वाटर फॉल घूमने जाने का प्लान बना रहे हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दे इन दौर में पाताल पानी जहरना के अलावा भी अन्य प्रसिद्ध और लोकप्रिय परियटक स्थल भी यहां मौजूद है जिन्हें आप अपनी यात्रा के दौरान इन्हें अवश्य भूमना चाहिए जैसे लाल बाग पैलेस, राजवाडा, कांच मंदिर, बड़ा गणपती मंदिर, अन्नपूर्णा मंदिर, छप्पन दुकान, खजराना मंदिर, राला मंदल वन्यजीव अभ्यारणिय, बिजासन टेकरी, महाडी जलप्रपात, मेगदूत गार्डन, जोगी भड़क जलप्रपा अब बात करते हैं जून से अक्टूबर का समय सबसे अच्छा समय होता है इस दौरान पाताल पानी वाटरफॉल अपने पूरे प्रवाह के साथ गिरता है और सफेद रंकी गर्जना वाली उत्पन धाराय अध्भुद और मनमोहनिय नजारे प्रस्तुत करती है जिन्हें एक बार देख ले तो नजरे हटाने का दिल नहीं करता है चलिए अब बात करते हैं पाताल पानी वाटरफॉल इंदौर के से पहुँचें इंदौर का लोक प्रिय परियटक स्थल और पिकिनिक स्पॉर्ट पाताल पानी जहरना हवाई मार्ट, रेल मार्ग और सडक मार्ग के द्वारा भारत के बिभिन शहरों से अच्छी तरह जुडा हुआ है आप फ्लाइट, ट्रेन, बस, केब या अपनी कार किसी से भी यात्रा करके आसानी से पाताल पानी वाटरफॉल पहुँच सकता है सबसे पहले नंबर में बात करते हैं फ्लाइट से पाताल पानी वाटर फॉल कैसे पहुँचे यदि आप फ्लाइट से यात्रा करके पाताल पानी वाटर फॉल घूमने जाने का प्लान बना रहे हैं तो हम आपकी जानकारी के लिए बता पाताल पानी जहरना का सबसे निकट्टम हवाई अड़ा इंदौर हवाई अड़ा है, जो पाताल पानी वाटर फॉल से लगभग 40 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इंदौर हवाई अड़ा से दिल्ली, मुंबई सहित भारत के अन्य प्रमुक शहरों के लिए कई उड़ाने संचालित की जाती हैं। फ्लाइट से इंदौर हवाई अड़ा पहुचने के बाद, आप टेक्सी या बस से यात्रा करके पाताल पानी वाटर फॉल पहुच सकते हैं। ट्रेन से पाताल पानी जहरना कैसे पहुँचे यदि आपने पाताल पानी वाटरफॉल की यात्रा के लिए रेल मार्ग का चुनाव किया है ट्रेन से सफर करके इंदौर पहुँचना आपके लिए अच्छा विकल्प है पाताल पानी जरना का सबसे निकट्टम रेल्वे स्टेशन इंडॉर रेल्वे जंक्षन है जो की पाताल पानी वाटर फॉल से लगभग 35 किलोमिटर की दूरी पर स्थित है इंदोर रेल्वे स्टेशन भारत के सबसे बड़े जंक्षनों में से एक है जो की भारत के अधिकांश प्रमुक शहरों को रेल मार्ग से जोड़ता है इंदोर रेल्वे स्टेशन पहुचने के बाद पाताल पानी वाटर फॉल जाने के लिए आप बस या टैक्सी सेवा ले सकते हैं सडक मार्ग से पाताल पानी वाटर फॉल कैसे पहुँचे यदि आप बस या सडक मार्ग से यात्रा करके पाताल पानी जहरना घूमने जाने का प्लान बना रहे हैं तो हम आपको बता दे बस से यात्रा करके पाताल पानी वाटर फॉल जाने के लिए पहले आपको इन दौर तक पहुचना होगा उसके बाद इन दौर से महु के लिए एक बस लेना होगा और महु पहुचने के बाद आप टेक्सी या ओटो बुक करके पाताल पानी वाटर फॉ इसके अलावा यदि आप अपनी कार से यात्रा करने अपने गंतव्यस थल तक पहुचना चाहते हैं, तो कार से यात्रा करना आपके लिए सबसे अच्छा और आरामदायक विकल्थ हो सकता है.